तो हेलो एफ्रीवन काफी टाइम बाद वीडियो मेरा जा रहा है और ये डिलेवरी के पहले का वीडियो है डिलेवरी के एक दिन पहले का और डिलेवरी वाले दिन का ये व्लॉग मेरा जा रहा है कि डिलेवरी से पहले क्या कैसे हुआ तो 7 अप्रेल के बाद जैसे कि नौरात्री चल रहा है उसके बाद मैंने वीडियो शूट नहीं किया था बच्चों की मस्ती वाला बस मैंने वीडियो शूट किया अपरे पापा के साथ इस तरीके से बच्चे मेरे खेलते रहते हैं मेरे पेट में दर्द होने लग गया था टाइट पर नीचे की तरफ जैसे होता नहीं है बता नहीं सकती हो रहा है कि पेन उठ रहा था फृर ठीक हो जा रहा था मतब बरदाश करने वाला पेन था तो कल डॉक्टर को भी दिखाने जाना है और थोड़ा सा जो ब्रिफिंग वा बच्चों के साथ खेलते हैं पूरा टाइम देते हैं दोनों बच्चों के साथ और बस यहां पर मैं डैरेक्ली अश्टमी के दिन शूट कर रही हूं क्योंकि सक्तिमी दिन मतलब आठ तारीक मैंने शूट नहीं किया जा डॉक्टर को दिखाने के तो इस दिन मेरी हारत जिस हॉस्पिटल में मेरा था अमर्जंसी रह तो अलग बात होती है तो उन्होंने अश्टमी का दिन दिया था तो यहां पर हम लोग सुबह पार वजे उठ गए हैं और आज मेरा होना है डिलेवरी कह सकते हैं आज मैं जाओंगे डिलेवरी करवाने के लिए आज बेबी आ जाएंगे तो यहां पर बस अश्टमी पूजा चल रही है मिल बैट करके पूजा पाठ कर रहे हैं सुबह चारी वजे उठ गए थे और आज अश्टमी की ही दिन मैं हवन वगएरा कर लूंगी पूजा वगएरा कर लेंगे क्योंकि नौमी की दिन संडे भी पढ़ा और कई इस तरीके से चल ला था क्योंकि आज सुबह ही मुझे निकलना था बस हलका फूका खाके निकलना है यह था तुक तुक अभी सो रही थी और इस समय सुबह के मेरे ख्याल से पांच नहीं साड़े पांच छे वज रहे हैं थे आज है एश्टमी और आप सभी का हैपी नौरात्री मातारानी का हवन वगेरा हो गया आज ही हमने मातारानी की विदाई कर दिए बट अभी मुस में भी सर्जन नहीं करें हैं हवन वगेरा आज ही कर लिये हैं और आज है बहुत ही स्पेशल डे क्योंकि आज जा रहे हम तो बज़ी निकलना इस वक्त आठ बज रहे हैं सारी चीज़े रड़ी होगी और सिस्टर वेगर भी आगई हैं तो सब लोग आ गए हैं लेकिन मामा कहा है मामा पीछे हैं तो मामा भी आ गया है न तो छोता बेबी आएगा तुक-टुक का तो बस निकलना है थोड़ी देर मे बस निकलेंगे, हलका खा के मुझे बोली आने के लिए डॉक्टर ने और ये सब निकाल करके मैं उतार के ही जाओंगी तो इस तरीके से चल रहा है तो पस हलका से चाए मैंने पिया था और थोड़ी सी खिचुनी मैंने खाई थी से पहले आसनी मार भी था तो मैंने सनी दिया भी जला लिया था उसके बाद कुछ शूट नहीं किया मैंने मुझे बहुत डर लग रहा था अंदर से अन्जाटी होती नहीं है डर टाइप का खुब रोना दोना भी चला मम्मा और खुब भी घर पे हैं जैसा कि आंक साब को लग रहा होगा इतना रोना आ रहा था कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ अपने बच्चों के छोटे-छोटे जो मेरे दोनों बच्चिया उनके भी मुझ में देखके रो रही थी तो मम्मा और खुब भी घर पे भाहिया और प्रिंसी और हजबन जी चल रहे हैं और मेरे दोनों बच्चे भी मेरे साथ चल रहे हैं और बस निकल चुके हैं घर से ये वीडियो मेरा लेट में जा रहा है अब तो बेबी आ भी गया है बस रिद्धी टुक टुक भी साथ में है और कुछ ही दूर पे है घर से हॉस्पिटल तो ये था क्या सनिवार भी था अश्टमी हमन माता की विदाई भी कर दिये थे दिया भी जला लिये थे तो बस थोड़ी दूर पे वहां पंचुकी हनमान जी है तो उनके दर्शन मंदिर में कर लेंगे उसके बाद फिर यहां से थोड़ी दूर पे है हॉस्पिटल तब हॉस्पिटल जाएंगे तो ऐसा था हम लोगों का प्लान होता है ना जब हम लोग मजधार में होते हैं या कोई भी खुशी का पल हो य कह सकते हैं ऐसी कोई परिस्थिती होती तो हम भगवान को जरूर याद करते हैं तो हैस्पिट जी वर्दी में ही थे चुप्ती लगाने के लिए ओफिस गया थी वहां से फिर ओफिस से काम करके फिर यहां पे दर्शन बगरा करके हम लोग निकलेंगा और समय सुबे के बज पहुंच रहे हैं और हम लोगों को नौ बजे तक हॉस्पिटल पहुंचना था तो पंचम की अन्मान मंदिर भी पहुंच गए हैं आप भी कर लीजिए दर्शन आप कुछ भी कहिए भगवान पे आस्था बहुत जादा है और बस इनहीं का नाम ले करके यहां से निकल रहे है लेकिन हिम्मत बनाई हुए थी और माता नानी और प्रवंसुत हनुमान जी का इशरवात से सब मतलब अच्छ से हो जाए यह था मन में तो बस यहां से दर्शन वेगरा करने के बाद निकलेंगे हम लोगों हॉस्पिटल मन में बस यही हो रहा था प्रभु जी बस सब दोनों बच्चियों को मज़े छोड़ने का मन नहीं था घर पे मम्मा और खुश्बू थी क्योंकि जिब मैं घर से निकल जाओंगी तो पूरा कल्शाव गरा जो है वो समेट करके विसरजन के लिए रखना था क्योंकि उसके बाद सवरी लग जाती है तो ममी लोग भी दु नहीं कर सकती कि उस दिन वो पल क्या था तो बस बात करते करते हैं आख में कह सकते हैं आपकी आशू फिर से आ गए तो बस यहां से निकलेंगे हम लोग हॉस्पिटल के लिए दर्शन वगरा कर लिए हैं तो जोर से बुलिये पौन सिधनुमान जी कीज़े तो बस यहां से निकल रहे हैं हॉस्पिटल के लिए तो तुकटुक आगे साइट बैठ ringing है मैं पीछे साइट कंफर्ट थी बैठने में और बस यहीं से थोड़ी दूर में करुनाष्ण हॉस्पिटल नहीं होगी मेरी डिलेभरी तो चलते हैं देखते हैं क्या कैसे प्रूसेजर है क्या होन है तो जैसा कि जानते हैं ट्विन्स प्रेग्नेंसी है बहुत चीज़े दिक्केतों का सामना आप करना पड़ा था पेन भी हो रहा था टाइट भी हो रहा था पेट अब यह था बस जल्दी से हॉस्पिटल पहुंच जाए तो बस हम लोग करनाशे पहुंच गए हैं और बहुत है श्पेशल दे हैं आज है दुर्गाश्टमी सब मातरानी के पास हवन वेगेरा भी मैंने कर लिया पुजा पाड़ भी कर लिया और मातरानी की विदाई भी करके मैं आज आ गई हूँ तो फानली हम लोग हॉस्पिटल पहुंच चुके हैं और बस अब अंदर चल रहे हैं देखते आगे का क्या प्रोसेसर है तो चलिए तो हॉस्पिटल के अंदर चल रहे हैं काफी खाली खाली सुबह आ गया थे क्योंकि डॉक्टर ने मुझे सुबह सुबह बला लिया थे क्योंकि यहां के बार मुझे लेबर रूम में ले चले जाएंगे और बहुत प्यार आ रहा था पता नहीं क्यों इस टाइम पे और रिद्धी टुक्टू को मन लग रहा था अपने पास रखी रहूं तो बाकी जो हॉस्पिटल के प्रोसेजर होता है ना ओपरेशन से पहले पेशन का वही सब करना था तो वही सब कर रहे थे तो यह हुआ कि डॉक्टर का वेट करना है डॉक्टर आएंग पी लो तुम उसके बाद फिर हम कुछ पीने को मिलेगा या खाने पीने को मिलेगा कि नहीं काउंटर पे सारा वर्क वेगरा कर लिए थे हम लोग यहां वेट कर रहे थे डॉक्टर का और सारा शूत मेरी पहन है जो प्रिंसीब वो की है उससे में बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था कि क्या कैसे करें और दिल की धड़कने कह सकते हैं हैस्बेन वाइफ दोनों की तेज थी और बहुत सी चीजे मन में चल रही थी कुछ अच्छा नहीं लग रहा था और बस यह सब देख रहे थे कि हां कैसे क्या करना है कैश्वर गयरा निकाल रहे थे कि काउंटर पर जमा करना है तो भाईया और मैं और बच्चियां वाँ सब थे इसी लाइन में और आगे साइड लेबर रूम में वहीं पर मुझे अंदर ले जाएंगे उसके बाद फिर मुझे मिलने नहीं दिया जाएगा तब डारेक्टर आपको अपरेशन ठेटर में ले जाने से पह ब्लॉग में नन्य मन्य महमान के साथ कि किस तरीके से Оपरेशन ठेटर में जानने से पहले किया शिशुएशन थी क्या हो रहा था तो बनेजिएगा मेरे साथ और विडियो अच्छलगे तो लाइक करिएगा चैनल को सेब्स्काइब करना मत भूढ़ आपरेवेंट